अप्रेल में भी ये बात बताई थी कि असली देश के खिलाब साजिश जो ये RSS और BJP की सरकार कर रही है और जिसके लिए मैं बार-बार अहवान कर रहा हूं ऑपोजिशन पार्टियों से लेकिन कोई भी ऑपोजिशन पार्टी मजबूती के साथ इस इशू को नहीं उठा र कर रही है और हमारी इतनी बड़ी जमीन मोदी जी के राज में चाइना जो है छीन चुकी है जो हड़प चुकी है वो उसकी एक बड़ी वज़ा यह दिया और जो भी इंफ्रस्रक्ट्रक्शर डेवलेप्मेंट चाइनीज वहां पे कर रहे हैं वो सीधा-सीधा पैसा हमारे देश से चुराते होगा बार बार इस बात को कह रहा हूँ यह जितनी भी चाइनीज कंपनीज हैं इंडिया में काम करती हैं और जो चाइनीज गौ़र्मेंटल एजन्सी की जितनी मीं कंपनीज हैं उसमें मनुवाधी मानसिक्ता के गुजराती बिजनेसमेन कितने भूने आपको समझ में आ जाएगा देश में आरेससर बीजेपी कर क्या है कि बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों के शॉर्ट नोटिस पर आने के लिए लेकिन एक बहुत ही एहम गटना ऐसी हुई है जिसकी वज़ासे मुझे आप लोगों को ऐसे तकलीप देनी आपको मेंस्ट्रीम मीडिया कहते हैं वो लोग यह रिपोर्ट नहीं दिखाएंगे आपको और ऐसी रिपोर्ट को दबाएंगे चुपाएंगे और यह मेंस्ट्रीम मीडिया का जो दिरेश द्रो का जो चेहरा है वो उजागर करता है आप लोगों ने कुछ मेंस्ट्रीम मी एक वीवो नाम की कंपनी है चाइनीज उसके ऑफिस में कल रेड़ मारी है और बासट जो एलिगेशन है वह यह है कि बासट हजार करोड बासट हजार करोड से भी ज्यादा इस कंपनी ने देश का पैसा चुराया और इसको सीधा-सीधा चाइना में ट्रांसफर दिया कि अभी अप्रेल के महिने में एक और कंपनी चाइनीज जो थी जायों में यह दोनों मोबाइल फोन कंपनीज है प्रेमेरली उसने भी इडी ने उसके पर रेड की थी और साड़े पांच हजार करोड का जो है चोरी करके उसको भाग गई थी यह कंपनी के भी जो डिरेक्टर ह पर ही बता रही है मैंने आपको अप्रेल में भी यह बात बताई थी कि असली देश के खिलाब साजिश जो यह आरेसेस और बीजेपी की सरकार कर रही है और जिसके लिए मैं बार-बार अहवान कर रहा हूं अपोजिशन पार्टियों से भी लेकिन कोई भी आपोजिशन पा और अमिच्छा साब की एडी और सीब्याइए और इंकम टैक्स से डरते हैं लेकिन सच्चाई है कि यह पिछले दो तीन महिने में ही एडी ने और एडी अगर इन कंपनी उस पर रेड कर रही कंपनी के उपर रेड कर रही है तो आप लोगों को समझ लेना चाहिए कि घोटा बहार आ रही है तो मजबूरी में मूह दिखाने के लिए इन्हें रेड करनी पड़ रहे हैं लेकिन इनके खिलाव कोई भी मजबूत कारवाई नहीं होगी जैसा की एडी की रेड में से खुद पता लग रहा है कि वो बता रहे हैं कि कुछ उन्होंने साट एक या 90 लाग र और दुख की बात यह है कि जायों में जो और यह वीवो कंपनी जो है भारत का इतना पैसा चुराके और चाइनीज आर्मी मैंने वीवो के बारे में तो बताया यह कि यह सब कंपनिया हैं फ्रंट कंपनी चाइनीज क्म्यूनिस पार्टी ऑफ चाइना की और पीपल्स लिब मैं भी हो चुकी है क्योंकि यह इसके उपर वहां पर यह थे कि यह पीपल्स लिबरेशन आर्मी यानि चाइनीज आर्मी की फ्रंट कंपनी यह सारी कंपनिया यहां से पैसा चुराके हमारे देश के खिलाफ इस्तिमाल कर रहे हैं और हमारी इतनी बड़ी जमीन मोदी जी के सब्सक्राइब करके हो रहा है तो यह जो दो कंपनिया यह वाइव वीव और आपटीन कंपनिया इन्होंने अब एक नया रास्ता में काल निकाला यह कंपनियों का जुरूर्म का जो पैमाना इतना ज्याधा बहर बढ़ चुका भढ़ चुका तो इन्हें भागना कि इन कंपनियों में अपना बिजनेस ट्रांसफर कर रहे और मोदी जी की सरकार, RSS की सरकार यह कह रही है कि हम इनको cash incentive दे रहे हैं, क्योंकि यह local company आज लेकिन यह manufacturing किसी करेंगे? जायोमी company की, Wibo company की, वीवो company की और अपो की. और फिर उसको एक्सपोर्ट करेंगे इसका फाइदा भी किसे पहुंचेगा चाहिना कोई क्योंकि यह इनी कंपनियों की मैनुफेक्चरिंग कर रहा है आप लोग गुगल करके या दूसी तरीके से नेट के जरीए आप यह अराम से ढूंड सकते हैं के लावा इंटरनेशनल कंपनी के डिरेक्टर कौन हैं और डिक्सन जो कंपनी हैं यह दो कंपनियां जिनको इस्तिमाल किया जा रहा हैं तीन चाइनियोंज कंपनी द्वारा तो उनके तार कहां RSS और वीज़पी से चुड़े वें यह बहुत ही आराम से आपको पता लग जाएगा अगर थोड़ी सी भी रिसेर्च करें लेकिन मेरा एक बड़ा सवाल और है जो यह वाइवो कंपनी है वीवो जो भी बोलते हैं इसे यह जो कंपनी है यह 1994 में ईडिया में जायोम है में चलते हैं दोनों कमपनी इडिया में ने है 2014 में आके एक दो साल में पूरे इंडिया की मोबाइल की मार्किट पर कभजा कर लिया इस सब के बारे में तो मुझे कुछ बताने की ज़रूत नहीं है लेकिन 2015 में एक और भी अच्छा काम हुआ अच्छा या बुरा आप लोग तै करेंगे देश की जंता तै करेंगे जो ज सी सी आई के फैनेंस और मार्किटिंग कमेटी के जो है वो मेंबर बन गए है 2015 में और उसके बाद से यह बहुत ही जल्दी एक और में डॉकुमेंट आपको दिखाना चाहरा हूं यह कंपनी जो है कि और अचे इनवॉड जो है कितना बड़ा फैनेंसलिंग केशन हैं आप सब लोगों को पता यह कितना बड़ा पूरा डेश जो है cricket में जुटा हुआ है कितने इसमें पैसा और involved है यह सब आप लोगों को पता ही है मुझे इसके बारे में IPL में कितने सारे पैसे involved है देश की जंता इसको अतना कितना टाइम भी देती है और कितने पैसे भी खर्च करती है इसमें मुझे बताने की आवशक्ता नहीं है लेकिन जब जे शाह साब 2015 में फैनेंस अंड मार्किटिंग कमिटीज के बी सी सी आई के मेंबर बन गए तो 2016 में उसके तुरंद ब अब 2018-19 में या यह कब जे शाह साब सेकेटरी बन गए थे इसके बी सी स्टी आई के सेकेटरी भी बन गए थे आज तो एक तरह से रूली कर रहा है ब्रिजेश पटेल साब चेर्मेन है और यह इसके सेकेटरी है शायद दोनों कि स्टेट से आते हैं मुझे बताने की और यह नहीं और यह जो रहा बार बार इस बात को कह रहा हूँ यह जतनी भी चाइनीज कंपनी से जो इंडिया में काम करती है और जो ऐस चाइनिश गौवर्मंटल एजैंसी की हैं उसमें मनुवादी मान सकता कि गुझराती बिजनस्में कितने डरेक्टर्रेंड़ इस पे रिसर्च करनी चाहिए मैं नहीं तो करके आपको अगली प्रेस कॉंफरेंस बुला के दूंगा मैं आप लोगों से बार-बार गुजारिस कर रहा हूं कि इस पर रिसर्च करें आप क्योंकि मेंस्ट्री मीडिया तो इनी लोगों की खरीदी भी मीडिया है वो यह नहीं करेगी कि उसके बाद अठारा उन्निस में भी वाई वो रही उसके बाद एक बहुत ही अजीब बात हुए अठारा उन्निस से पैसे बड़े लेवल पे साड़े बासाट हजार करोड ट्रांसफर होने शुरू हो गए थे और एक मूह दिखाने के तौर पे दोहजार बीस में ड्रीम 2011 नाम की एक कंपनी है जिसको IPL की स्पॉंसर्शिप इन्होंने एक तरह से ओफ लोड कर दी लेकिन 2021 में दुबारा वाई वो ही वीवो कंपनी ही इसकी स्पॉंसर बन गई तो जिस कंपनी ने वीवो कंपनी ने देश के 62,000 करोड रुपे लूटना शुरू कर दिया था उसको जे शाह साब जिस पे कंट्रोल कर रहे हैं उस BCCI ने उसको भारत का सबसे इंपॉर्टन जो सबसे ज़्यादा मशूर स्पोर्ट्स है जिसको पूरा देश भावनात्मक रूप से जुड़ के देखता है उसका उसके हवाले कर दिया था स्पॉंसर्शिप और वीवो कंपनी की जो कि चाइना में भारत का पैसा चुरा के भेज रही थी उसको पॉब्लिसिटी हासिल करने का मौका दिया कितना बड़ा यह जे शाह साहब की कयादत में यह काम किया अभी यह और उसमें एक मिंट में रिपोर्ट चपी है भी के जिसमें कहते हैं जे शाह ऑनरेरी सेकेटरी ऑफ बी सीसेटरी आई सेड वी अट्रूली हैपी दाट इंडिया इंडिया लार्जेस्ट और मोस् ट्रस्टेग बिसनेस ग्रूप्स हैव बिलीव इन आई पिल ग्रोथ स्टो और जिसकी खुशी जाहिर जे शाह साब कर रहे हैं आज तक यह नहीं बताया रहा है कि इससे हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है इतनी बड़ी बेइमान और चोर कंपनी थी जिसको हमने इतनी पबलिसिटी दे दी आज तक जे शाह साब ने या किसी भी बी सीसी आई के भाग गई तो दोस्तों आज जो सबसे ज़्यादा जरूरत है वो इस बात की है कि मनुवादी मानसिक्ता के गुजराती बिजनेस्मेंट जितने भी उनके चाइनीज कंपनी से क्या संबन्द है कितने लोग डिरेक्टर है कितने लोग इसमें पार्टनर्स है शेर होल्डर्स है इसकी इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए और यह 23 फ्रंट कंपनिया 23 यह 24 फ्रंट कंपनी इडी बता रही है कि वह भारतिये कंपनिया है जिन्हों ने यह पैसा चुराने में मदद की है वाई वो कंपनी की वीवो कंपनी तो इस पे मैं आप लोगों से गुजारिश जिसको मैं बार-बार दोरा रहा हूँ उसको आप एक्सपोस करो पॉलिटिकल पार्टी से भी मैं जो भी RSS और BJP की अपने आपको उपोजिशन पार्टी समझती है तो मेरी उनसे भी बहुत बड़ी गुजारिश यह है कि यह जो सारे डाइवर्ट करने के इशूज है उसक में RSS और BJP कर क्या रही है